भगवान दास मोरवाल जी ने कहानी, उपन्यास, संस्मरण, कविता और संपादन में अपना श्रेष्ठ प्रदान किया है। उनके उपन्यास काला पहाड़ और नरक मसीहा बहुत ही चर्चित रहे हैं। उन्हें कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया है। आइए जानते हैं उनके लेखन और जीवन की रोचक बातें।
नमस्कार सर, Pratilipi पर आपका हार्दिक स्वागत है।
जी, धन्यवाद।
आपने अपना कीमती समय निकालकर हमें ये बातचीत के लिए मौका दिया है, उसके लिए मैं आपकी आभारी हूँ।
चलिए,
जी सर, सबसे पहला मैं आपको ये प्रश्न पूछ पूछना चाहूँगी कि आपका पहला कहानी संग्रह सिला हुआ आदमी, तो वो जब लोगों के सामने आया उस वक्त आपकी प्रेरणा क्या थी और आपके मनोभाव क्या थे, उसके बारे में थोड़ी बात बताइए।
देखिए, ये जो मेरा पहला कहानी संग्रह, कहने को कहानी संग्रह है, जबकि जब मैं अपनी पूरी अपने लेखकीय यात्रा पर नज़र डालता हूँ तो मैं इसे ईमानदारी से कहूँ, मैं इसे कहानी संग्रह नहीं मानता।
ओके जी। अच्छा।
उसकी एक वजह है कि ये कहानी संग्रह, इसमें कहने को कहानियाँ हैं, लेकिन दरअसल कहानी के नाम पर जो एक गांव देहात का जो एक युवा, जो कि कहना चाहिए कि जो कि अभी शुरुआत कर रहा था लिखने पढ़ने की, ये उसके मनो मनोभावों का एक तरह से प्रस्फुटन था।
जी। अच्छा। जी जी। अच्छा।
इसलिए इसमें आप देख सकते हैं कि कहानी की जो बुनियादी शर्त हैं वो इस उस पर ये कहानी, इसकी रचना है, मैं कहूँ कहानी नहीं, इसकी रचनाएं खरी नहीं उतरती।
जी। अच्छा। अच्छा।
क्योंकि एक शौक होता है जो आदमी थोड़ा सा लेखन के क्षेत्र में पहला कदम रखता है तो उसकी बहुत सारी इच्छाएं होती हैं, महत्वाकांक्षाएं होती हैं, आकांक्षाएं होती हैं, और किसी भी लेखक की, नए रचनाकार की सबसे बड़ी आकांक्षा ये होती कि उसकी कोई पुस्तक छपे।
हम्म। जी। जी। जी।
तो जब मैं दिल्ली में आया ग्रेजुएशन के बाद, और जब मैंने एक प्रकाशक से बात की तो उसको छापने के लिए सहर्ष तैयार हो गए।
जी। अच्छा।
इसलिए इसमें एक मज़ेदार चीज़ ये है कि इसमें जब मैं कॉलेज के ज़माने में जो छोटी छोटी मैगजीन्स में या पत्र पत्रिकाओं में जो लेख भी लिखता था, उन्होंने फर्मे पूरे करने के लिए वो लेख भी शामिल कर लिए।
जी। जी। अच्छा।
इसलिए, लेकिन बावजूद इसके, चूंकि मैं आज जिस मुकाम पर हूं लेखन पे, अगर मैं उस ऊंचाई से इस नीचे की तरफ देखता हूं पहले कहानी के संग्रह, और मैं जब इसकी कागज, इसके पन्ने पलट कर देखता हूं, तो मुझे ये पुस्तक बहुत साहस बंधाती है।
जी। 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 अच्छा।
साहस इस रूप में बंधाती है कि इसमें मेरे जो शुरुआती
जी।
जो मेरे गांव देहात घर परिवार के जो मेरे अपने मनोभाव हैं, जो मेरी सामाजिक और पारिवारिक छोटी सी जो संरचना जो जिसको कि मैंने शब्दों में बांधने की कोशिश की थी, वो मुझे कहीं ना कहीं हौसला बनाते हैं।
जी। जी जी। वाह।
तो इसलिए मैं इस संग्रह को कहना चाहिए कि बहुत महत्वपूर्ण मानता हूँ, और महत्वपूर्ण इस सेंस में भी मानता हूँ कि ये किसी भी इस तरह की रचना है, मैं उसको खारिज नहीं कर रहा हूँ।
जी। जी। जी जी।
मैं ये कह सकता हूँ कि वो साहित्यिक विधा पर खरी उतरने वाली बात है।
हाँ जी।
खारिज तो हम किसी को भी नहीं कर सकते।
जी जी जी।
अगर किसी माता पिता के कोई पहले कोई बच्चा अगर नालायक निकल जाता है तो आप उसको परिवार से अलग नहीं कर देते हैं, रहेगा तो आप ही का बच्चा है वो।
जी। जी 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 बिल्कुल।
तो कोई भी रचना, कोई भी कृति हर लेखक के लिए अपने बच्चे की तरह होती है, और वो भी सबसे जिसको कहना चाहिए पहलौटी, पहला बच्चा, तो वो चाहे वो अच्छा है बुरा है जो भी है, वो आपके सामने और वो आपकी उपलब्धि में ही शामिल होगा।
जी। जी जी जी। बिल्कुल। जी सर, हम आपके पहली कहानी संग्रह के बारे में बात कर रहे थे और बहुत ही प्रामाणिक जवाब रहा आपका। जी, तो सर इसी के इसी को जोड़ते हुए मैं आगे ये पूछना चाहूँगी कि आपने कई विविध विषयों पर भी काम किया है, आपके विषय एकदम ही अलग होते हैं हर नई रचना में, तो ये इसकी पसंदगी कैसे करते हैं, इसके बारे में थोड़ी बात करें।
नहीं देखिए, जो आपका पूछने का जो आशय है मैं समझता हूँ उपन्यासों को लेकर है, क्योंकि कहानियाँ लगभग दस वर्षों से मैंने लिखनी लगभग मेरी बंद हो चुकी है।
जी जी। जी।
उसका एक कारण ये है कि जो कहना चाहिए कि जो इन्वॉल्वमेंट अब मुझे और जो सुविधा मुझे अब उपन्यास लिखने में होती है वो मुझे शायद कहानी में अब उतनी नहीं मिलती।
जी। जी। अच्छा।
दूसरा ये है कि उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि हो सकता है कि उपन्यास लिखने की जो कला है वो शायद कहीं ना कहीं मुझसे सध गई है, इसलिए मुझे वो ज़्यादा सुविधाजनक लगता है।
जी। जी।
जो आपने विषय की बात की, मेरा ये मानना है कि अक्सर ये कहा जाता है कि एक आध उपन्यास तो हर व्यक्ति के जीवन में होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेखक की असली परीक्षा होती है कि जो उसके जो शुरुआती अनुभव हैं, जो कच्चे उसके अनुभव हैं, शुरुआती अनुभव हैं, जिसको कि पहली उपन्यास और पहली रचनाओं में देता है, जब वो अनुभव समाप्त हो जाते हैं, उनके स्रोत खत्म हो जाते हैं, उसके लिए चुनौती वहां शुरू होती है।
जी। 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 बिल्कुल।
जैसे मेरा पहला उपन्यास काला पहाड़, बिल्कुल मेरे अपने निजी अनुभव, मेरा परिवेश, मेरा इलाका, उसमें जो कुछ चीजें बच गई वो दूसरा उपन्यास बाबल तेरा देश में उसमें लिया, पृष्ठभूमि उसकी भी मेवात, लेकिन दूसरे उपन्यास में बाबल तेरा देश की <clears throat> में जो है पात्र वो पूरी पूरी महिलाओं की दुनिया है।
जी। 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 अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तीसरा उपन्यास मेरा आता है रेत। क्योंकि जब मैंने ये दो उपन्यास एक ही पृष्ठभूमि पर लिख लिया तो अब यहां आकर मेरे लिए एक लेखक रूप में बड़ी चुनौती थी।
जी बिल्कुल।
जो एक उपन्यासकार के रूप में जो एक तरह से जो मुझे पाठकों का जो स्नेह और रिकग्निशन जो मिला, अब वो चुनौती यहां से शुरू होती है कि जो मेरे अपने अनुभव थे वो तो अब खत्म हो गए, और यही एक किसी भी लेखक के लिए चुनौती होती है कि वो अपने उन अनुभवों से बाहर निकले।
जी। जी। निकले।
तब मैंने रेत उपन्यास, जो कि कंजर, जो हमारे यहाँ कभी अपराधी जनजाति कही जाती थी कंजर समुदाय, उसको केंद्र में रखकर, और कई बार ऐसा भी होता है कि हम जिस रचना की रचना करते हैं उस जो एक शब्द हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं, रचना प्रक्रिया।
अच्छा। अच्छा। जी।
रचना प्रक्रिया खाली कागज और कलम यही नहीं होती, रचना प्रक्रिया ये भी होती है कि जो आपके मन मस्तिष्क में आपके अंदर एक रचना का विकास कर रही होती है।
जी। जी। जी।
इस उपन्यास का जो विषय क्षेत्र है, जिस वक्त ये उपन्यास आया उससे लगभग बारह साल पहले, बल्कि ज्यादा ही, मुझे अच्छी तरह ध्यान नहीं, मैं उससे पहले मेरी इसी विषय वस्तु पर, इसी थीम पर एक कहानी छपी थी साप्ताहिक हिंदुस्तान में, लिल्हार।
अच्छा। जी। जी। अच्छा। जी।
तो जब ये एक संयोग भी था कि जब ये मेरे सामने चुनौती पैदा हुई कि अब मुझे क्या लिखना है, तो संयोग से मुझे कुछ सामग्री मिली और ये मेरे जहन में वो कहानी थी कि अब मुझे उस विषय वस्तु पर लिखनी चाहिए।
जी। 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 जी।
उसके बाद मैंने उस पर काम करना शुरू किया।
अच्छा।
उस समुदाय में मुझे जाने में, प्रवेश करने में पूरा एक वर्ष लगा, क्योंकि कंजर समुदाय की बहुत सारी हमारी जो अपराधी जनजातियां कही जाने वाली जातियां, उनके सामाजिक, उनका जो परिवेश है उसमें जो स्त्रियों का काम होता है वो देह व्यापार का होता है।
ओ। जी। अच्छा।
तो चूंकि एक ऐसा विषय जो कि आप स्त्रियों को केंद्र में रखकर लिख रहे हैं, और वो भी ऐसी स्त्रियों को केंद्र में रखकर जो कि यौन कर्मी है एक तरह से, तो उनमें प्रवेश करना, उनकी एक एक चीज को बारीकी से उसका अवलोकन करना, अपने अंदर जज्ब करना, वो बड़ी मुश्किल थी।
जी। जी जी जी। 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 बड़ी मुश्किल, जी बिल्कुल।
उसके बाद फिर मेरा जैसे तीसरा तीसरा उपन्यास आता है नरक मसीहा।
अच्छा।
ये उपन्यास भारत में जो हमारे पिछले लगभग दो दशकों से जो एन जी ओ कल्चर हमारे यहाँ संस्कृति बहुत तेजी से पनपी है, उसको केंद्र में रखकर लिखा गया है।
जी। अच्छा।
और मैं मुझे कहने में ये कोई कहना चाहिए कि अतिशयोक्ति वाला भाव भी नहीं है।
जी जी जी।
अगर मैं कहूँ जो मुझे फीडबैक मिल रहा है कि ये पहला ऐसा उपन्यास है जो कि एन जी ओ कल्चर को केंद्र में रखकर लिखा गया है।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया सर।
और चूंकि एन जी ओ कल्चर इस देश में जिस तरह से साम्राज्यवादी शक्तियों ने जिस तरह एन जी ओ कल्चर का, का विस्तार किया है, उसके पीछे कोई गरीब मुल्कों का कोई उनकी गरीबी से मुक्त दिलाने मुक्ति दिलानी नहीं यहाँ के लोगों को।
जी। जी जी जी।
उनको सिर्फ क्योंकि गरीब मुल्क हैं, उनकी उनको पता है कि उनकी इच्छाएं क्या होती हैं।
और दूसरी बात, चूंकि उनको अपने प्रोडक्ट्स बेचने होते हैं, अपना उत्पादन बेचने होते हैं, तो इसलिए जो सबसे पहले जो हमारे यहाँ जन आंदोलनों के रूप में जो लोग काम करते थे, चाहे वो वामपंथी विचारधारा से जुड़े हुए लोग, आपको पता नहीं याद है कि नहीं, एक जमाने में वामपंथी जो विचारधारा के जो लोग बड़े जन आंदोलन करते थे बेरोजगारी के खिलाफ, भुखमरी के खिलाफ, गरीबों के के पक्ष में, आज वो एक भी जन आंदोलन इस तरह का नहीं होता, क्योंकि उन साम्राज्यवादी शक्तियों ने जो कि एन जी ओ के रूप में जिन्होंने धीरे धीरे यहाँ जगह बनाई, उन्होंने उन्हीं लोगों को तोड़ना शुरू किया।
अच्छा। जी जी। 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 अच्छा।
और आज सबसे ज्यादा अगर एन जी ओ की दुनिया में लोग संलिप्त हैं तो वो तीन तरह के लोग हैं। सबसे पहले जो एक जमाने में हार्डकोर वामपंथी हुआ करते थे, दूसरे जो एक जमाने में विशुद्ध गांधीवादी हुआ करते थे, और तीसरी एक और जमात वो है अंबेडकरवादी, वो भी अब इस एन जी ओ की दुनिया में अब शामिल हो गए।
जी। अच्छा।
तो उसके चलते हुआ क्या कि हमारे यहाँ जो जन आंदोलन थे वो लगभग खत्म हो गए।
हम्म।
अब आपको कोई जन आंदोलन नहीं दिखेगा। ये मेरा नरक मसीहा इसका एक ही है। लेकिन उसके साथ साथ ऐसा भी नहीं कि सब कुछ दुनिया खत्म हो गई।
खत्म हो गया। जी।
एक लेखक का ये दायित्व भी बनता है कि जो अच्छा है, जो बचा हुआ है, उसकी भी रक्षा करना।
जी। बिल्कुल।
उसके बाद चौथा उपन्यास मेरा हलाला आता है।
अच्छा।
अब हलाला के बारे में आप सब कुछ जानते ही हैं कि मुस्लिम समुदाय में एक ऐसी प्रथा है जिसको कि लेकर काफी विवाद भी चल रहा है।
जी जी जी। जी
तीन तलाक से सीधा सीधा जुड़ा हुआ ये एक तरह से सामाजिक समस्या है ये ये और इस हमारे देश में दरअसल हुआ क्या है कि सभी समुदायों में सामाजिक समस्याओं को जिस तरह से धार्मिकता का आवरण ओढ़ ओढ़ा दिया गया, उससे बहुत सारी चीजें हमारे यहाँ दिक्कत हुई।
जी जी। जी। बिल्कुल।
और अभी उसके बाद मेरा जो छठा उपन्यास आया है सुर बंजारा, ये हाथरस शैली की नौटंकी की एक अदाकारा हुई है साठ और सत्तर के दशक में, कृष्णा कुमारी, उनको केंद्र में रखकर लिखा गया है।
जी। अच्छा। जी। अच्छा।
और उनका अवदान, कृष्णा कुमारी का अवदान सामाजिक कहना चाहिए कि समाज में के लिए मैं इस तरह का था कि उसको हम भुला नहीं सकते कि साठ और सत्तर के दशक में जब ये हमारे शैक्षणिक इदारे, एजुकेशनल संस्था, इंस्टीट्यूशंस, जब इनका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा था, इनकी बिल्डिंग्स बन रही थी, कृष्णा कुमारी की हाथरस शैली की नौटंकियों के शो से जो पैसा इकट्ठा होता था उससे बिल्डिंग्स बनती थी।
जी जी। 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 ओ।
तो मैं कला या संगीत की बात नहीं कर रहा, मैं उनका ये अवदान बहुत बड़ा मानता हूं।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
और इसलिए ये भी कहा जा सकता है कि हमारे यहाँ इस तरह के लोक नाट्य जो कलाएं हैं, संगीत हैं, उन पर इस तरह लिखा भी बहुत कम है, खासतौर से उपन्यास के रूप में।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आप देखें तो मुझे जहां तक याद आता है, मुझे चांद चाहिए, सुरेंद्र वर्मा का उपन्यास था, वो एन एस डी को लेकर था।
जी।
लेकिन इस तरह से इस तरह लोक नाट्य हमारे यहाँ जो है नौटंकी को लेकर फिक्शन के रूप में इस तरह का नहीं काम हुआ है।
जी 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 हम्म
शायद इसीलिए इस उपन्यास की जिस तरह से धीरे धीरे लेकिन गंभीर चर्चा हो रही है, वो इस रूप में भी हो रही है कि हमारे यहाँ इस तरह के विषयों पर लेकर लिखा नहीं जाता।
जी बिल्कुल। नहीं जाता है। जी जी
तो जो विषयों की विविधता है, और वो विषयों की विविधता देखिए, लेखक को एक पाठक तभी पढ़ना चाहेगा, पाठक के बीच में उसकी एक लेखक के रूप में तभी जगह बनेगी जब उसके विषयों में विविधता होगी।
जी बिल्कुल।
विविधता होगी, किस्सा कोई होगी, पठनीयता होगी, विश्वसनीयता होगी।
जी
तो ये बहुत सारे जो उसके तत्व हैं।
जी जी
तो ये मुझे आज कहते हुए बड़ी खुशी होती है कि अब क्योंकि Hindi का समाज इतना बड़ा है, अब कम से कम भगवान दास मोरवाल नाम के इस लेखक के बारे में ये तो कहा जाने लगा है कि भाई ये अकेला आज की तारीख में समकालीन उपन्यास लेखन में ये अकेला ऐसा आदमी है कि जो जिसकी जो कि निरंतर लिख रहा है।
जी बिल्कुल। जी जी।
अब ये देखिए, इस निरंतरता का मैं एक उदाहरण भी देता हूँ।
जी।
दो हज़ार चौदह में मेरा नरक मसीहा आता है, दो हज़ार पंद्रह में हलाला होता आता है, दो हज़ार सत्रह में मेरा सुरबंजारन आता है, और इसके बीच में मेरी एक और पुस्तक आती पकी जेठ का गुलमोहर, जो कि बेनाम और गुमनाम पात्रों की कथा है।
जी। अरे वाह। जी जी जी। अच्छा। अच्छा।
वो एक तरह से आत्मकथात्मक संस्मरण है। अब आप कह पूछ सकती हैं कि आपने संस्मरण क्यों नहीं, आत्म आत्मकथा क्यों नहीं लिखी।
जी। अच्छा।
हमारे दरअसल यहाँ क्या है कि आत्मकथा लिखने के लिए एक लेखक के अंदर जो साहस होना चाहिए, जो ईमानदारी होनी चाहिए, कम से कम वो मेरे अंदर नहीं है।
जी जी। अच्छा।
इसलिए मैंने उसका एक तरीका ये अपनाया कि, और पाठक उसको पसंद भी करता है, कि अपनी सुविधा से, क्योंकि जीवन जगत इतना लंबा है कि उसको आप अगर समेटेंगे तो वो एक तो बहुत कहना चाहिए कि बड़ा बोझिल, और कहना चाहिए कि एक तरह से पाठकों पर एक अत्याचार भी होगा।
जी जी जी। अत्याचार। जी।
तो इसलिए उसमें उस तरह के पात्रों की कथा है वो कि जो गाहे बगाहे जाने अनजाने हमारी रचनाओं से के पात्र बनना बनने से छूट जाते हैं।
अच्छा।
उदाहरण के लिए जैसे गांव मोहल्ले में, स्कूल में, कॉलेज में, फिर आपने जो अपने उसके बाद जो व्यक्तिगत उस तरह का संघर्ष किया है, लेखन में संघर्ष किया है, कि जो आज तक यहाँ जो पूरी यात्रा है, एक लेखक बनने की यात्रा है, वो एक तरह से कहना चाहिए उसका वो दस्तावेज है पकी जेठ का गुलमोहर।
जी। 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 जी पूरी याद। जी जी जी। वाह।
तो इसलिए मैंने उसका नाम स्मृति कथा रखा है,
अच्छा।
यानी उसका नाम मैंने स्मृति कथा रखा है, पकी जेठ का गुलमोहर।
जी। जी।
और चूंकि अब आप शीर्षक पर भी बात कर कर सकते हैं, पकी जेठ का गुलमोहर, ये देखिए कहते हैं कि पक जो गुलमोहर है वो जो खिलता है वो जेठ के महीने में ही खिलता है।
जी। जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
वो जितनी गर्म धूप और लू उसको लगती है वो वो उतना ही खिलता है।
जी।
तो मैं अपने आप को एक तरह से हाँ, उस, उस उन गर्म हवाओं और लू के थपेड़ों से निकला हुआ गुलमोहर मानता हूँ अपने।
क्या बात है, अरे वाह, क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। <laughs> जी जी, क्या बात है। अभी हमने आपकी स्मृति कथा के बारे में बात सुनी और बहुत ही रोमांचक लग ही रहा है। तो इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न मैं पूछूंगी कि अभी तक की आपकी जो जिंदगी का सफर रहा है, ये जो मैं तो उसे शानदार सफर कहूंगी, तो इस सफर में बहुत सारी चुनौतियां भी रही होंगी, तो कुछ शारीरिक मानसिक संघर्ष रहे होंगे, तो ऐसी कौन सी चुनौती थी कि जब आपका हौसला थोड़ा सा डगमगाया हो, ऐसा आपको लगा हो?
हम्म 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 देखिए, मैं जो मेरी सामाजिक पृष्ठभूमि है, मैं कहना चाहिए कि मैं एक उस जाति से संबंध रखता हूँ, कुम्हार जाति है मेरी, जिसको कि कहा जाता है कि आदि कलाकार है।
जी। जी। जी बिल्कुल।
कुम्हार को एक तरह से इस धरती का आदि कलाकार मा, माना जाता है, और जिसको कहना चाहिए सृजन, वो तो मेरी रगों में है।
बिल्कुल। जी। जी। अरे वाह।
सामाजिक परिस्थितियां और पारिवारिक परिस्थितियां, मेरा जिस इलाके से संबंध रहा है, मेवात जिस इलाके से मैं कह रहा हूँ, वहाँ साहित्यिक रूप से कोई इस तरह का कहना चाहिए कि वहाँ कोई ऐसा वातावरण नहीं है कि जिसको कि कहना चाहिए कि जे, कि हम पढ़ के हमने कोई बहुत बड़ा, जैसे स्कूल कॉलेज में कोई हमने साहित्य पढ़ा हो, ऐसा नहीं है।
जी। जी। अच्छा। अच्छा।
साहित्य के नाम पर हमने मैंने वही चीजें पढ़ी जो हमको पाठ्यक्रम में पढ़ाई जाती थी।
अच्छा।
जैसे मुझे आज भी याद है, छठी की क्लास में प्रेमचंद की पहली कहानी हमने पढ़ी थी, बड़े घर की बेटी।
अच्छा।
उसके बाद मुझे याद है एक शायद हार की जीत हमने कहानी पढ़ी थी, और फिर ग्यारहवीं में जाकर एक पाजेब कहानी हमने यशपाल की, शायद यशपाल जी की कहानी या पाजेब, वो कहानी पढ़ी थी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
कहने का मेरा मतलब ये कि जो साहित्यिक जो जो मेरा लेखक लेखक बनने की जो पूरी प्रक्रिया रही है, वो कोई ऐसा नहीं कि मुझे कोई विरासत में नहीं मिली है।
जी। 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 जी बिल्कुल।
घर परिवार में मैं मैं पहला पढ़ा लिखा आदमी हूँ।
अच्छा।
मेरी मैंने जैसे कहा कि मेरी पारिवारिक परिस्थिति परिस्थिति नहीं, हाँ ये था कि थोड़ी बहुत लिखने की थी।
जी।
दूसरा इसका सबसे बड़ा जो एक, एक और कारण जो आपने डगमगाने की बात की,
जी।
जैसे भारतीय समाज में होता है, खासतौर से हमारे इधर अभी है कि मेरी शादी बहुत छोटी उम्र में हो गई थी, जब मैं सिर्फ दसवीं में पढ़ता था, और बी ए होते होते मैं एक बच्चे का बाप बन गया था।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो अब आप कल्पना कर सकते हैं कि जो उम्र हमारे खेलने खोलने की, क्योंकि मुझे मैं तो लेखक कहना चाहिए कि मैं लेखक कुछ अपनी मर्जी से नहीं बना, मैं मेरा तो शौक क्रिकेट खेलने का था और मैं इंटर यूनिवर्सिटी खेला हुआ हूँ, और मैं ओपनिंग बैट्समैन हुआ करता था, विकेट कीपिंग हुआ करता, कीपर हुआ करता था।
जी। अच्छा। ओहो, अरे वाह, बहुत बढ़िया सर। क्या बात है, अरे वाह। जी।
तो मैंने तो आउट स्विंग और इन स्विंग पर और बाउंसर्स को हैं अपने दस्तानों में कॉट बिहाइंड की बड़ी बड़ी अपीलें की हैं, हैं?
अरे <chuckles> जी जी, क्या बात है, क्या बात है सर,
मैंने उछल कर फर्स्ट स्लिप में की कैच कैचेज मैंने पकड़े हैं, मैंने पेस बॉलिंग पर मैंने स्टंप्स किए हैं, मैंने मैच में मुंह भी अपना दांत भी तुड़वाए हैं, मैंने अपनी मेरे होठ भी कटे हुए हैं।
क्या बात है। अरे वाह। अच्छा। जी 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 जी
तो शौक तो वो था, लेकिन क्योंकि सब कुछ शौक के पीछे उनकी पूरी करने के लिए कुछ चीजों की बुनियादी जरूरत होती है।
जी
उसमें एक होता है कि आपकी आर्थिक संपन्नता।
जी।
हमारे यहाँ बहुत से ऐसे प्रतिभाएं हैं जो सिर्फ आर्थिक अभाव के चलते उनके जिनके सपने पूरे नहीं होते।
नहीं होते जी।
तो जो आपने डगमगाने की बात की कि आप कल्पना कर सकते हैं कि जो व्यक्ति, जो लड़का बी ए होते ही एक बच्चे का बाप हो, हो गया, उसको घर से ये कह दिया गया कि भैया अब आप अपना घर परिवार का खर्चा खुद चलाइए, और वो वो लड़का एक अटैची में छोटे से दो जोड़े कपड़े निकाल कर अपने गांव के लाला की फैक्ट्री में आता है नारायणा दिल्ली में, और वहां वो रहते रहते किस तरह से है, और लगभग वह इक्यासी में दिल्ली में आया, और बीच बीच में जो पकी जेठ के गुलमोहर में इसके इनके इन सब सब संस्मरण दिए गए हैं कि एक बार तो ऐसा हुआ था कि मैंने पूरी तरह से मन बना लिया था, जिस फैक्ट्री में मैं काम करता था उसमें लोहे की चद्दरें तपाने का काम होता था, जिससे कि स्टील फर्नीचर बनता है।
अच्छा। अच्छा। जी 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 जी। अच्छा। हम्म
तपने के बाद उसमें लचक आ जाती है।
हम्म हम्म।
तो मैं पांच सौ रुपये मुझे मिलते थे, फैक्ट्री में मैं चारपाई थी उसी में सोता उठता था, और गांव में बच्चे रहते थे, कभी मायके कभी घर कभी कुछ कहीं, क्योंकि पांच सौ रुपये में जो बचा कर घर भेजना होता था।
अच्छा। ओ जी जी बिल्कुल।
लेकिन वो शहरी जो कहना चाहिए कि उसी दौर मैंने कहानी लिखी थी, सिला हुआ आदमी।
यस। जी।
ये सिला हुआ आदमी उसी दौर की कहानी है कि किस तरह से एक उसका शोषण होता है, एक शोषण को लेकर है, जैसा जो भी हमारे कच्चा पक्का अनुभव था उसको मैंने किया था।
अच्छा। जी जी जी। हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे याद है कि उस दिन मैंने पूरी तरह से ये मन बना लिया था कि पांच सौ रुपए के पीछे मैं इस लाला की बातें नहीं सुनूंगा, और मैं कल सवेरे मुझ मैं यहां से बोरिया बिस्तर हिसाब करके अपने काम चला जाऊं।
हम्म। अच्छा।
ये पूरी तरह से मैंने तय कर लिया, उसी हिसाब से मैंने बिस्तर भी बांध के ऊपर रख दिए।
अच्छा।
दस बजे वो फैक्ट्री के मालिक आते जो हमारे गांव के लाला थे,
जी
और मैं मौका ढूंढ रहा था कि इनसे मैं कब अपनी बात कहूं कि भाई मुझे हिसाब दीजिए।
जी।
इस बीच रमानाथ एक उनका रेगुलर क्लाइंट था, वो गणेश जी टेम्पो में आते।
हम्म।
गणेश जी का टेम्पो आपने, गणेश जी टेम्पो उसको तो तीन पहिए का होता था, उसमें उनका रेगुलर क्लाइंट था, वो उस दिन आया
जी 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 जी।
तो मुझसे कहा गया कि भाई भगवान दास ऐसा करिए, सिंह साहब के पास चले जाइए और नारायणा की लोहे के जो लोहा मंडी है वहां इसका वेट कराया ये। और मैंने कहा ठीक है, वेट करा लेते हैं, इनके साथ चले जाते हैं और उसके बाद आकर इनसे फिर हिसाब का मांग लें, कौन सा आधे घंटे बाद अपने काम चले जाएंगे।
हम्म। हाँ हाँ।
तो मैं जब उनके साथ जा रहा था, आगे ड्राइवर की सीट में वो बैठे हुए थे, कॉर्नर पे मैं बैठा तो मैं बड़ा उदास सा बैठा हुआ था। तो उन्होंने मुझसे पूछा, बिहार के थे, उसे बिहारी लहजे में पूछा, ए भगवान दास कैसे चुपचाप बैठे हो?
जी। हम्म।
तो उसने मेरा जब उदास चेहरा और कुछ अंदर कुछ जो खदबदाहट जो चल रही थी, क्योंकि मेरी मनस्थिति दूसरी थी कि अब कब जाना है, कैसे हिसाब करना है।
जी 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 जी
तो उन्होंने जब दोबारा पूछा तो मैंने कहा कि सिंह साहब मैं तो गांव जा रहा हूं। कहने क्या हुआ? मैंने कहा मुझसे ही पांच सौ रुपए में इस लाला की इतनी डांट और इतना मुझसे नहीं सहा जा।
जी।
कहने गांव जा रहे हो? तो उसने एक पल सोचा, तो सिंह साहब ने कहा, रमानाथ सिंह साहब ने, कि एक बात कहूं भगवान दास कि देखिए अगर आपको जाना है तो मैं जाते हुए नहीं रोकूंगा, जाइए आप घर, लेकिन अगर जिंदगी में कुछ बनना है तो इस तरह की चीजें, इस तरह के थपेड़े तो आपको सहने पड़ेंगे।
हम्म
हाँ, मेरे सिंह साहब जो भी बस। इस बीच मैं जाता हूं नारायणा में, नारायणा में तो चार पांच तीन चार किलोमीटर दूर वेट करके आए। इस बीच अचानक क्या हुआ कि मेरा मन, जो मैं पूरी तरह तैयारी कर, पूरी तरह ये सोच के टेम्पू में बैठा था कि आकर हिसाब करूंगा, उस बारे में मैंने कोई, कोई चर्चा नहीं की।
हम्म। जी।
वो दिन है आज का दिन है, मैंने गांव की तरफ पैर करके भी सोने बंद कर।
अच्छा।
यानी वो अगर रमानाथ सिंह का अगर उनका वो ये कहना, पता नहीं उसने किस तरह से अंदर ही अंदर किस तरह असर के मुझे नहीं पता।
जी जी जी। बिल्कुल।
इस तरह से उसके बाद ये चलता रहा चलता रहा। ये दरअसल मेरा एक सात साल का वक्फा था, ये समय था उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर सत्तासी तक।
जी जी।
इस बीच क्या हुआ कि फिर उन्होंने फैक्ट्री छोड़ी और फिर मैं एक जगह वो बड़ा एक अंजना, उनकी चूंकि जब स्टील फर्नीचर बनता था उनका सप्लाई झंडे वालान में भी होता था, रिकॉर्डेक्स बिजनेस सिस्टम।
अच्छा। हम्म।
वहां एक बार उन्होंने मुझे भेजा कि भाई वहां से तुम पेमेंट ले आओ, उन्होंने पेमेंट के लिए कहा। तो वह वहां जो महिला बैठी थी मैनेजर, उनका असली नाम था, था अंजना कपूर।
अच्छा।
तो जब बातों बातों में ऐसी बातचीत हुई तो उसने मुझसे ऐसे ही पूछ लिया और क्या करते हो? तो मैंने कहा कुछ लिखता पढ़ता हूँ ऐसे। तो उन्होंने कहा मैं भी लिखती हूँ, मैं गजलें लिखती हूँ और अंजना कपूर दहलवी के नाम से लिखती हूँ।
अच्छा। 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 अच्छा।
तो मैंने कहा कि मैंने दिखाई कैसी गई, तो मैंने मेरे मन में पता नहीं क्या, क्योंकि मुझे उससे चेक लेना था, तो मुझे चेक लेने के लिए मैंने उनको एक लालच दिया कि आप मुझे गजलें दीजिए ना, मैं आपको कहीं छपवाता हूँ।
हाँ। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो वो तो बड़ी खुश हुई, उसने एक गजल निकाल के दे दी और गजल निकाल के देने के बाद वो अंदर गई और वो चेक उसने मुझे दे दिया।
<laughs>
जब मैंने चेक वापस दिया फैक्ट्री को, तो उन्होंने कहा यार तुम तो कमाल कर दे, मैं हमें वो ताल वो आज तक पेमेंट नहीं, तुम फटाफट गए।
अच्छा। जी।
लेकिन वहां भी कुछ ऐसा संयोग बना के वहां नहीं चल पाए, क्योंकि हमारी मेरी मनस्थिति उस तरह की थी नहीं।
जी।
उसके बाद जो थोड़ा बहुत पैसा कमाया था, फिर एकदम फिर पैर उखड़े मेरे दिल्ली से, और मैं सचमुच फिर गांव चला गया।
जी। अच्छा।
और जिस वक्त मैं गया उन दिनों फसल कटने का मौसम था, मार्च अप्रैल में।
जी।
पत्नी सवेरे जाती थी, बच्ची एक मेरी बेटी भी हो गई थी इस बीच।
जी।
वो फसल, उसको हमारे यहाँ लावनी करने कहते हैं कि वो फसल काटने जाती थी किसानों के यहाँ और शाम को आती थी।
जी। जी।
कोई बात नहीं, उसे बड़ी खुशी हुई क्योंकि उसको जो घर में ताने मिलते थे।
जी।
देखिए, मैं एक बात मैं ये कहता कह सकता हूँ कि अकेली स्त्री के लिए, और वो भी शादीशुदा स्त्री के लिए, और उसके जहाँ एक एक दो दो बच्चे हो, बहुत मुश्किल होती है।
हम्म। जी।
मैं इसको मैं महसूस कर सकता हूँ।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे पिताजी ने कहा कि भाई अब क्या करोगे, वो भी बड़ा गुस्सा हो रहे थे, लेकिन चूंकि मैं आ चुका था तो उन्होंने मुझे जो फसल काट कर पत्नी और माँ मेरी माँ ला चुकी थी, उन्होंने उन्होंने बड़े बड़े गड्ढे पटक दिए चौक में और उनका कहा आप इसको कूटिए।
जी।
अब जैसे तैसे एक दिन तो मैंने कहा उसको उनको कूट दिया। अगले दिन मैंने कहा कि यहाँ तो नहीं कहा, ये तो भागना पड़ेगा।
जी।
वो दृश्य बड़ा विचित्र है कि पत्नी उसमें खेतों में गई हुई है और मैं मेरे मन में कुछ और ही चल रहा था।
जी।
तो शाम को जब पत्नी आती है और वो जो पूछती है कि भाई वो कहाँ है, तो पता चलता है वो तो दिल्ली चला गया।
ओ।
तो आप कल्पना कर सकते हैं कि उस औरत पर क्या बीत हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन बहरहाल फिर भी ये सब चीजें चलती रही।
जी।
उसके बाद कुछ दिनों के बाद क्या हुआ कि मेरे बच्चे के हाथ में कुछ प्रॉब्लम थी, तो ये था कि मैं एक तरह से गायब हो गया था।
जी।
मुझे ढूंढा गया और ढूंढने के बाद पत्नी ज्यादातर फिर मेरी मायके में रहने लगी।
जी।
एक बार ये हुआ कि मैं ससुराल गया, मुझे बुलाया गया, लेकिन बात नहीं बताई गई।
अच्छा।
मैं एज यूजुअल चला गया। एक रात को रुका। अगले दिन जब मैं चलने लगा बस स्टैंड पर आया तो मेरा जो मेरी पत्नी के जो बड़े भाई हैं, हमारे साले साहब, वो है, ये गुड़गांव के पास एक बादशाहपुर गांव है, वहाँ की बात है, मेरी ससुराल बादशाहपुर में।
जी। जी।
तो जब बस में मुझे बैठाने आया तो कोई बात नहीं। अब मैं बार बार ये देख रहा हूँ कि ये मुझे उस तरफ, क्योंकि क्रॉस करके मुझे बस लेनी थी दिल्ली के अलवर की तरफ से।
जी। जी।
तो मैंने देखा कि जब मैंने हम दोनों ने सड़क पार की तो जैसे ही एक बस दिखाई दी, वहां मैंने औरतों का हुजूम देखा।
अच्छा।
तो जब मैंने उन औरतों का हुजूम देखा तो मुझे कुछ जाने पहचाने से चेहरे लगे। और जैसे ही मैं बस में चढ़ा, पता चला कि बच्चों को भी मेरे साथ बस में चढ़ा दिया गया।
अच्छा।
अब आप कल्पना कर सकती है कि मेरी तो मन स्थिति नहीं, मैं तो खुद ही पांच सौ, उस वक्त मैं एक उसमें एक सुलभ इंडिया पत्रिका थी सुलभ शौचालय की, उस उसमें आ चुका था मैं।
जी। जी। अच्छा।
अब आप कल्पना कर सकते हैं, मुझे पता नहीं है, और पीछे मेरे साथ साथ बच्चों को और पत्नी को भी चढ़ा दिया गया।
अच्छा।
वहां बस चल गई, अब क्या, अब आप क्या कर सकते हैं। तो मैंने उनसे कहा पत्नी से कि देखिए आप आ तो गई हैं, लेकिन मेरे पास कोई आर्थिक उस तरह की उस तरह की व्यवस्था नहीं है।
जी, जी, जी।
कहना कि चिंता मत करिए, मेरे पास है।
अच्छा।
तो जब हम दिल्ली पहुंचे उस वक्त मेरे पास चारपाई भी नहीं थी, एक स्टोव था जो कि उस फैक्ट्री में काम करते हुए मैंने बनवाया था वहां के एक मैकेनिक से, और दो चार छोटे मोटे एल्युमिनियम के बर्तन थे।
अच्छा। अच्छा।
तो जब घर में आए तो पत्नी ने कहा कि, मैंने कहा कि तुम तो कह रहे थे मैं वहां से लाई हूं इकट्ठा कर कर ला। तो उसने कुछ चिल्लर एक दो पांच के रुपए उसने मेरे सामने रख दिए। ये नौ, ये पता नहीं पांच सौ रुपए थे वो, जो उसने चौवन्नी पांच पैसे उस वक्त ये दस पैसे के जो बचा बचा के रोक।
अच्छा। जी, जी। ओ हो हो।
और फिर हम दोनों ने मार्केट गए, एक अपनी चारपाई खरीदी, और पता चला कि वो घर से क्या चीज लाई है।
जी।
घर से वो फूंकनी तक लाई अपने वहां से, जो चूल्हे में फूंक मारकर जिसके आज के आग जलाते हैं, वो पुरानी उनकी थी।
अच्छा। जी। जी, जी। जी। अच्छा।
तो इस तरह की कुछ कुछ चीजें वो लेकर आए। तो कहने का मतलब ये कि ऐसे कुछ मौके लगातार दो तीन बार इस तरह का है।
जी, जी।
और मैं अगर कहूं कि इसीलिए मैं कई बार बहुत सारी चीजों को बहुत तलखी से मैं रिएक्ट करता हूं।
जी।
उस उस तलखी का एक वजह ये भी है कि कि आज मैं देखिए, बहुत से लोगों को लेखन कैरियर बनाने का माध्यम रहा होगा, कम से कम मेरे लिए कभी कैरियर बनाने का माध्यम नहीं रहा।
जी जी। नहीं रहा।
और आज भी मुझे अपने लेखक होने के बारे में कोई भ्रम भी नहीं है, कोई गलतफहमी भी नहीं है।
जी
मुझे आज भी ये लगता है कि पता नहीं मुझे एक लेखक के रूप में उस तरह की मान्यता या स्वीकृति पाठक या Hindi जगत देता भी है कि नहीं देता।
जी।
और यही डर और चुनौती मेरी सबसे बड़ी ताकत है कि जो मैं एक के बाद एक विविध विषयों को लेकर लिखता हूं और जो मेहनत करता हूं, मैं कह सकता हूं इस बात को, इस बात को कहते भी हैं लोग कि आप सहमत असहमत उस रचना से तो हो तो सकते हैं, लेकिन आपको मेहनत उसमें साफ दिखाई दी।
क्या बात है। जी जी। जी जी।
तो मैं ये कहता हूं, जैसे एक बार राजेंद्र यादव जी ने कहा मेरे से
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
कि तुम अपनी रचनाओं में इतना विवरण देते हो कि जो उस रचना में झोल है वो पाठक की पकड़ में नहीं है।
अच्छा।
तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है आपके लिए कि आप अपनी कमजोरी को किसी दूसरी चीज से अगर उसको ढांपते हैं और पाठक की पकड़ पकड़ में नहीं आता, तो ये एक लेखक के लिए बड़ा भारी कॉम्प्लीमेंट है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। जी। मैं नहीं आता है। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
उसी तरह जैसे एक बार उन्होंने कहा था कि भगवान दास मोरवाल को मैं समकालीन Hindi लेखन में इसलिए महत्वपूर्ण लेखक मानता हूं कि ये मेहनत बहुत करता है और ये विषयों की विविधता बहुत होती है।
जी। बिल्कुल सर, वो तो है ही आपकी रचनाओं में।
मैनेजर पांडे ने एक बार ये कहा था कि मोरवाल उन विषयों को उठाता है जिन पर कि Hindi के लेखक की नजर नहीं जाती।
क्या बात है, वाह।
तो इसलिए जो मेरा आज तक का सफर है, जो छोटा मोटा जो भी मैंने कमाई की है, कोशिश मेरी ये होती है कि उसमें पूरी ईमानदारी बरती जाए।
जी। जी जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अगर लेखक के अंदर ये जज्बा है, क्योंकि देखिए लेखन कोई सौ मीटर की रेस नहीं है जिसमें कि आप सेकंड्स में आप रिकॉर्ड्स बना लेते हैं।
जी। जी जी जी।
ये मैराथन है, वो भी हाफ नहीं, फुल मैराथन,
क्या बात है सर, वाह।
जो चवालीस पैंतालीस किलोमीटर तक दौड़ को उसको पूरा वही जिंदा रह पाएगा।
जी।
साहित्य
बिल्कुल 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 सर, बहुत बढ़िया बात बताई आपने।
साहित्य कोई कैरियर बनाने का माध्यम नहीं है।
जी
साहित्य जैसा कि कहा जाता है साधना तो है ही, साधना तो है, इसमें तो दो राय नहीं, लेकिन उस साधना को भी आप कितनी ईमानदारी से निष्ठा के साथ निभाते हैं, निर्भर इस पर।
जी। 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 बिल्कुल सर, बिल्कुल।